मुख्यमंत्री जैराम ठाकूर मंत्री मंदल के सदस्यों, प्रदेश सरकार के वरिष्ट अधिकारियों और विभिन क्षेत्रों के विशिष्ट लोगों ने सोमबार को राजभवन में राज़ेपाल को भावनात्मक विदाई दी प्रदेश मुख्यमंत्री जैराम ठाकूर ने अपने मंत्री मंदल के सदस्यों विभिन क्षेत्रों के विशिष्ट लोगों ने सोमबार को राजभवन में राज़ेपाल बंडालू दतात्रे को भावनात्मक विदाई दी इससे पूर्व राज़भवन के करमचारियों ने आज राज़ेपाल बंडालू दतात्रे के लिए विदाई सामारो आयोचित किया इस अफसर पर राज़ेपाल दतात्रे ने कहा कि उन्होंने पिछले दो वर्षों के दौरान प्रदेश के लोगों से सनेह आदर एवं सम्मान प्राप्त किया है जो उन्हें हमेशा याद रहेगा उन्होंने कहा कि अपने लगभग दो वर्ष के इस कारेकाल के दौरान उन्होंने राजभवन की गरिमा को बनाए रखने और प्रदेश की उन्नती और विभिन कल्यानकारी गती वीधियों में भाग लिया जो इमाचल प्रदेश के सरकार के दरफ से जो मुझे फेरवेल दिया या बदाई दिया और यहां के खरमचारी मैं उन्होंसे बहुत ही प्यार और फ्रेम हुआ मुझे जाते वक्त जो है तुछ दुख भी लग रहा है मुखे मंतरी जी और मंतरी गण और सारे आधिकारी लोग और राजबोहन के आधिकारी लोग सुभी लोग भी रेम से प्यार से राजबोहन में काफी आच्छा देखनी है पर भी मैं बहुत समुर्थियों से जा रहा हूँ इस मौके पर मुख्यमंत्री जैराम ठाकुर ने कहा कि राज़े के राज़ेपाल के रूप में बंडारु दतात्रे जैसे सजन और कर्मयोगी वेक्तितों पर प्रदेश और प्रदेश वास्तियों को गर्भ है उन्हेंने कहा कि राज़ेपाल ने हिमाचल प्रदेश के लोगों के दिलों पर अमिट छाप छोड़ी हैं उन्होंने निरवर्तमान राज़ेपाल को भी उनके द्वारा प्राप्त असने हों और मार्कदर्शन के लिए आभार व्यक्त करने के साथ उनके अच्छे स्वास्ति और दिरगायू के लिए प्रात्ना की आगे के कारいकाल के लिए और हिमाचल प 2 देश्ट में विशेश तोरum से उनने जो मंत्री मंडल में रहते हुए केंद्र में काम किये सांसत बनकर के लोगों के बीच में काम किये उन वाथों का जिकर हमेशा हमारे साथ सांजय गते थे को भारवेक्त करता हूँ और उनका एक बहुत अच्छा कारेकाल जादगार कारेकाल यहां हिमाचल पदेश में रहा और स्वास्ते की दिश्टी से भी वो बहुत बहुत बेतर यहां आने के बाद अपने आपको महसूस कर रहे हैं इस बात की हमको परसंता है इस बात को भी क्या है कि आप भी चंडीगड आते रहें और हम भी शिमला आते रहेंगे तो शिमला से उनकी जुड़ी जादें मुझे लगता कि हमेशा उनको शिमला आने के लिए बाद्य करती रहेंगी और हिमाचल परदेश कारेकाल राजयपाल के रूप में जो रहा है उसको हम सिधार समर्मित करें इस अफसर पर राजयपाल के पुर्व सच्चिव राकेश कवर ने विभिन क्षेतरों में राजयपाल द्वारा किये गए कारियों पर प्रकाश डालते हुए कहा कि उनके कारियों ने हैमाचल परदेश को एक नई दिशा प्रदान की है और इने हमेशा याद रखा जाएगा उन्हेंने कहा कि राजयपाल द्वारा प्रदेश में किये गए कारियों को सभी स्तर पर सहीयोग और प्रशन सामिली है इस असर पर राजयपाल के नए सचिप प्रियतू मंडल भी उपस्तित रहे जिन्होंने आज अपना कारियभार संभाला ब्यूरो रिपोर्ट सीटी चैनल शिम्ला